हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा न्यूट्रोफिल्स के बारे में। न्यूट्रोफिल्स के लक्षण क्या हैं, न्यूट्रोफिल्स के कारण क्या हैं, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। न्यूट्रोफिल्स के लो लेवल्स को neutropenia कहते हैं। न्यूट्रोफिल्स एक सामान्य प्रकार का white blood cells है जो खासकर bacteria के कारण होने वाले संक्रमण से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। न्यूट्रोफिल्स के लक्षण जैसे तेज बुखार आना, ज़्यादा पसीना आना, ठंड लगना, फ्लू जैसे लक्षण, Mucositis, पेट में दर्द होना, उल्टी व दस्त होना, मुंह व गले में दर्द होना, दांत में दर्द होना, मानसिक हालत प्रभावित होना, गुदा में दर्द होना, पेशाब में जलन होना, खांसी होना, सांस लेने में तकलीफ होना, घाव के आसपास सूजन व लालिमा होना। यदि infection थोड़े लंबे समय तक रह लेता है तो फेब्राइल neutropenia होने का खतरा बढ़ जाता है। इस स्थिति को neutropenia सेप्सिस भी कहा जाता है। Neutropenia सेप्सिस एक मेडिकल इमरजेंसी है जो आमतौर पर कैंसर के उन मरीजों को होती है जिनका chemotherapy से इलाज चल रहा होता है। फेब्राइल neutropenia को निम्न के रूप में परिभाषित किया जाता है, जैसे लगातार एक घंटे या उससे ज़्यादा समय तक 100.4 फ़ारेनहाइट से अधिक बुखार रहना, प्रति माइक्रोलीटर ब्लड में 1500 से भी कम न्यूट्रोफिल सेल्स होना। neutropenia के कारण। Neutropenia वैसे तो एक स्वस्थ व्यक्ति को भी हो सकता है, हालांकि ये बहुत ही दुर्लभ मामलों में देखा जाता है। Neutropenia कई बार neutrophil cells पर्याप्त मात्रा में ना बनने के कारण भी विकसित हो सकता है। इसके अलावा न्यूट्रोफिल्स ब्लड के बजाय किसी और जगह पर जमा हो जाना भी neutropenia का कारण बन सकता है, जिसे न्यूट्रोफिल पूलिंग कहा जाता है। Neutropenia कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण हो सकता है, जैसे संक्रमण। इसमें अधिकतर मामले वायरल संक्रमण के ही होते हैं, लेकिन कुछ मामलों में फंगल व बैक्टीरियल संक्रमण भी neutropenia का कारण बन सकते हैं। इनमें मुख्य रूप से H I V AIDS, TB, malaria और एपस्टीन बार वायरस आदि शामिल है। विटामिन की कमी, विटामिन बी ट्वेल्व या फोलेट की कमी के कारण होने वाला मेगालोब्लास्टिक एनीमिया भी neutropenia का कारण बन सकता है। बोन मैरो के रोग, अस्थि मज्जा से संबंधी कुछ रोग भी हैं जो neutropenia का कारण बन सकते हैं, जैसे leukaemia, myelodysplastic syndrome, aplastic anaemia और माइलोफाइब्रोसिस। जन्मजात रोग, जन्म से होने वाले कुछ बोन मैरो संबंधित रोग भी न्यूट्रोफिल की कमी का कारण बन सकते हैं। इनमें मुख्य रूप से कॉस्टमैन सिंड्रोम आदि शामिल है।
स्वप्रतिरक्षी रोग, कुछ ऑटो इम्यून रोग हो सकते हैं जो खुद या किसी अन्य समस्या के साथ जुड़कर न्यूट्रोफिल सेल्स को क्षति पहुंचाने लगते हैं। कुछ दवाओं के प्रति प्रतिक्रिया के रूप में भी प्रतिरक्षा प्रणाली न्यूट्रोफिल सेल्स को क्षति पहुंचा सकती है। हाइपरस्प्लीनिज्म, स्प्लीन बढ़ने की स्थिति में भी स्प्लीन न्यूट्रोफिल सेल्स को क्षति पहुंचाने लग जाती हैं। कुछ प्रकार की दवाएं, कुछ प्रकार की दवाएं भी हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को सेल्स को क्षति पहुंचाने के लिए उत्तेजित करने लगती हैं। इनमें chemotherapy व अन्य कई प्रकार की दवाएं शामिल हैं। रेडिएशन थेरेपी, कई बार रेडिएशन थेरेपी के कारण भी ब्लड में मौजूद न्यूट्रोफिल सेल्स क्षतिग्रस्त होने लगती हैं और परिणाम स्वरूप न्यूट्रोपेनिया हो जाता है।
सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.